वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते पर्मसनमान योग सासंगत जी अज तो हडे नाल गुरु सहब देख चमतकार दी गाल करांगे शायद उस उपर तो हानु यकीना हुवे अपने चैनल दे सब्सक्राइब मतलब की अपना परिवार हुन सवा लाख पार कर गया है उसले तो हाटा साब्दा दिलतो तान वाद कर दे हां अगे वी एदा ही प्यार दिन दे रहो संगत जी वीडियो नो लाइक ते कमेंटां दे विच वाहे गुरु लिखके अपनी हाजरी जुरूर लगवाना जी तो हाटे नाल हुन सची कथा सांजी कर लेंदी हां अज दिये है कटना शिरी दरवार सहव अमरित सर सहव दी है जित एक नोजवान साब्द सूर्थ सिख पंजाब पुल्स मैक में दे विच लगया होया है पाई परमजित सिंग अनांदपुर सहव वालया ने दसया कि ओना ने इस नोजवान गुरु सिख नोजवान नूँ चोंकी दे विच देख्या ते पाई सहव जी ने दसया कि मेरा मान इस गुरु सिख नूँ देखके बहुत ही जादा खुश होया ओना ने उस गुरु सिख नो केहा कि पंजाब पुर्श दा ठानेदार है गुरु सहव दिक सिखी संबाली है ते दाड़ा प्रकाश है तेनू देखके तेरा रूप देखके मेरी रूप बहुत ही जादा खुश होई पाइस एप जी ने केहा कि इस तरह एक सिख दा सोना रूप देखके मेरे मांदे वीच बहुत ही जादा खुशी आई सोचो जेकर एक सिख दे मांदे वीच जहिया सिसा निकल रहिया होना प्यार उमड के भार आ रहा होवे ते सोचो वसाप चुरत सिखी सुरूप देखके गुरुजी दे मुख्यतों मिल दिया होन गिया ते गुरुजी किने खुश होन गे तुशी सोच भी नहीं सकते एहे गुरु दी मोर ने ते साड़ा संबाल करना इना दा फर्ज है एहे सब सुनके थानेदार वीर ने दस्या की पाई सहब जी मेरे पिंड बाबा बकाला ते उस दे पिता दा दिहानत हो गया है कार दे विच ओहो ते उस दी मा ने दो पैना सी ओना दा विया कार दिता गया ते ओहो आप पडली के थानेदार बन गया पंजाब दे विच खाल से दा 300 साला मनाया जाना सी एक दिन उस दी मा ने उसनु केहा की पुत्तर एहे कार सिखा दा नहीं लगदा मा ने केहा कि पहला तां उस दे पिता हुंदे सी जो की सिखी सुरूप दे विच सान ओना दे सिर्दे उते पगडिते दाड़ा प्रकासी केस रखे होई सान ते गुरू दे लाड लगे होई सान कैनवाले दूरों ही कै दिन्दे सान कि एक कर सिखा दा कर है हुन तेरे पितां तो बाद इस कारदा मुखी तू ही है ना ता उस दे सिर्थे दस्तार सी ते ना ही दाड़ा परकास सी उस दी माने केहा की कारदे विच हुन ओ दोनों मा पुतने ना ही पुतने अमरित शक्या होया सी ते ना ही माने सोकार किसे भी पासियों सिखादा नहीं लग रहा सी एह सब देख के दिल दे विच दर्द निकल रहा सी माता जी ने कहा कि पुतर जेकर तेरी सला होवे ते मैं इस तिंसो साला पूर्बते अमरत शकलमा थानेदार ने कहा कि माता जी इस तों वदिया काम हो की सकदा है तूसी इस विसाखी दे तिनसो साला गुर परवत अमरित शको एह सुन के माता जी ने कहा कि पुत कि जोदो मैं अमरित शक के आमागी ता लोक ताने मेने मारनगे कि माने ता अमरित शक लेया पुत्य हजे भी मोना फिर दै सिखी तो दूर है उस दी मा ने उसनू केहा की मैं तेनू हाथ जोड़ के बेन्टी करती हाग कि मैं तेनू दाड़ी वलों कुछ भी नहीं कहने दी पार तू केश कतल ना करवाया कर केश राख दस्तार सजाया कर उस तों बाद उस थानेदार नोजवान ने ठान लेया कि मैं अपनी माता जीदी एह एच्छा पूरी करनी है ते सोचेया मैं हुन केस कतल नहीं करवा मांगा केस रखके दस्तार सजा मांगा उस नोजवान ने उसी तरह ही किता केस बद उने शुरू कर दिते ते दस्तार बननी वी शुरू कर दिती केसा दे नाल नाल हुन दाड़ी वदनी शुरू हो गई हुन दाड़ी कतल करवोंदा जीगरा नहीं सिप हो रहा थानेदार नोजवा ने कहा कि जोदों भी मैं सोचदा सी कि अज दाड़ी कटवा लमा ता उसने कहा कि मेरा जिगर ही नहीं पैंदा सी कि मैं दाड़ी कतल करवा मा जोदों भी मैं अपने यारा दोस्ता दे विचे बैठदा ता ओहु मेनू ताने मेने मार दे की तो एनी लंबी दाड़ी वदाई होई है इसनो कटवा दे वदिया नहीं लग दी उस नोजवा ने केहा कि मैं एहे सब सुनदा रेंदा सी उस तों बाद मैं गुरु सहब जी दे अगे अरदास करदा सी कि गुरु सहब जी तान तान शीरी गुरु गोबिन सिंग सही महराज मेंनू बल बक्षो मेरी रख्या करो इक दिन उस दे यारा दोस्ताने मजाक मजाक दे विच तना मार दिता ते उस दे दिलनू इक डुंकी जही साट लगणी शुरू हो गई उसे दिन ही ओहो दुखी होके दाड़ी कटवोन दुकान दे चला गया जी में ही ओहो दुकान दे अंदर पैर रखदा है तान उसनू दिखना बांद हो जानदा है आखो जी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते तां उस दियां अखा आगे हनेरा आ जान्दा है ते उसनों चक्कर उने शुरू हो जान्दीने पहला पहला तां उसनों इहे भहम जया लग गया जोदों उसने दुकान तों पैर बाहर रख्या तां उसनों साब कुछ दिखाई देन लग पया उस दे चक्कर वी हाट गे ते उहू बिल्कुल पहला वांग ही नोर्मल हो गया दुवारा उसने फिर जोदों दाड़ी कट वोंद ले दुकान दे अंदर पैर रख्या तां उसनों फिर तों दिखाई देना बांद हो गया तां उस दियां अखा आगे हनेरा आगया तां उसनों चक्करोंने शुरू हो गया फिर उसने दुकान तों बहार जद पैर रख्या तां उसनों फिर सब कुछ दिखन लग पया चकर वी हाट गया ते उहू फिर तों नोर्मल हो गया उसनों समझा चुका असी कि गयान हो गया सी तां तां शिरी गुर गोबन सिंग्ग जी महाराज दाड़ी कतल करवोन दे विच उसनों हुक्म नहीं दे रहे ते ना ही ओहो उन एह काम करेगा ओहो दाड़ी केस कतल नहीं करवावेगा जो मर्जी हो जवे हुनो हो दाड़ी ते केस रखे करेगा बेयद भी नहीं करेगा दाड़ी ते केस कतल नहीं करवावेगा उस तों बाद उस ने तांटान शिरी गरू गुबन सिंग महाराज जी अगे बेंदी की ति कि हेव गुरु साहिब तूसी मेरी माता दीदी इच्छा पूरी करंदे विच मेरी मदद करेओ कि मैं किते भी मैं गल्तरा ना पैजामा जेकर मेरा मन किसे गल्त पासे जाननों करेतां मेनों मोड लेओ तू हटा बच्चा हां मेरी रख्या करेओ गुरु सहब जी आस्तों बाद मैं कदे भी दाड़ी ते कतलक केस्त नहीं करवोंदा एह अरदास गुरु सिख वीर ने गुरु गोबिन सिंह महाराज देगे कीती जिस्तों बाद उस नोजवान ने मुड के कदे भी दाड़ी नहीं कटवाई दस्तार सजाई ते पूर्ण रूप बीच अमर्ति शाक के गुरु सिख बन गया इस तरह दी वीडियो देखन देलेई साथे चैनल नूँ सब्सक्राइब कर लवो ते वीडियो नूँ वादतों वादे शेर जुरूर करेओ नमी वीडियो लाएके जल्द ही आमागे ओदों ताक देलेई वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते